आज हम रिएक्ट करने वाले हैं नारुतो सीरीज के ऊपर। और इससे रिएक्ट करने से पहले एक बात कहना चाह रहा हूँ गाइस, बड़े दिनों से मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर पा रहा था क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी। बट हाँ, इस बार मैं लाइक फुल फुल episode पे रिएक्ट नहीं करने वाला, मैं एक एक्सप्लेन वीडियोस बनाऊंगा और उसके ऊपर रिएक्ट करूंगा। ऐसी मेरी सारी वीडियोस होने वाली है, तो वीडियो को चालू करते हैं।
के धमाके का शिकार हो गए।
गए काम से।
अब इससे हमें साढ़े तीन करोड़ और मिल जाएंगे।
सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। अब मिलकर हम भयानक दर्द को महसूस करेंगे। दर्द हो रहा है, मैंने अभी तक खास अंगों पर वार भी नहीं किया। वो दर्द सबसे मजेदार होता है। जब सामने वाला तड़पता है तो उसका दर्द मेरे शरीर में उतर आता है।
आसुमा, उन्होंने अपने बाएं पैर को थामा हुआ है।
उनकी वो चोट वो बिल्कुल अकात्सुकी के जैसी है।
लेकिन कैसे?
मैं तुम्हें पहले ही श्राप दे चुका हूँ।
तो ये बात है।
अब समझा, इस आदमी ने किसी तरह अपनी बॉडी को मुझसे लिंक कर दिया है, तो जो चोट इसे लगेगी वो मुझे भी लगेगी।
अब बताओ कहाँ दर्द महसूस करना चाहोगे? क्यों ना इसी वक्त सब खत्म कर दें।
शिकामारू, अपना शैडो स्ट्रैंगल जुत्सु यूज करो।
हाँ, वही कर रहा हूँ, शैडो स्ट्रैंगल जुत्सु।
अब खेल खत्म हुआ,
कुछ नहीं होगा।
बहुत अच्छे शिकामारू।
तुम्हें लगता है तुम मुझे रोक सकते हो?
इजुमो, हमें वो बैकअप बुलाए हुए कितना वक्त हुआ है?
उन्हें यहाँ तक आने में 20 मिनट और लग सकते हैं।
हम तो फंस गए हैं।
हर जुत्सु की अपनी एक कमजोरी होती है, हमें बस शांत रहकर उस कमजोरी को ढूंढना होगा।
शिकामारू ने मेरी जान बचा ली। मुझे इस जुत्सु से निकलने का तरीका सोचना होगा। शैडो ट्रायंगल ज्यादा देर तक नहीं टिक पाता।
इसमें बहुत वक्त जाया हो रहा है। मैं कुछ मदद करूं? अपने हाथ से पैसों को जाने नहीं दे सकता।
मैंने तुमसे कहा था ना दूर रहने के लिए। मुझे मदद नहीं चाहिए, मैं संभाल लूंगा।
सच पूछो तो हम लकी हैं कि दूसरे वाले ने अब तक कुछ नहीं किया है।
हम करें तो करें क्या?
तो यही है वो।
अभी तक मैं इसी तरह की सिचुएशन के लिए तैयारी करता आया हूँ। अकात्सुकी में दस मेंबर्स थे, उन सबके पास कोई खास निंजुत्सु जरूर है कि उनकी पावर हमारी सोच के भी बाहर है। सच में कितने खतरनाक अपोनेंट्स हैं। इन्हें कमजोर समझ के मैं कोई बड़ी गलती नहीं करना चाहता। अरे यार, आप यहाँ?
अकात्सुकी, हाँ तो तुम उनके लिए एक स्ट्रैटेजी बना रहे हो।
हाँ, ट्राई तो कर रहा था, पर अब लग रहा है कि ये इम्पॉसिबल है।
इतनी जल्दी हार मत मानो।
हाँ, पर पहले कोई जानकारी मिले तो सही। अगर वो चाहे तो मुझे एक सेकंड में कीड़े की तरह मसल सकते हैं। ये लोग अपने टारगेट को खत्म किए बिना दम नहीं लेते हैं।
लेकिन ऐसा तभी होता है जब तुम अकात्सुकी का अकेले सामना कर रहे हो, तो तुम्हारे साथी तुम्हारी मदद करेंगे।
लेकिन अगर बदले में तुम उन पे भरोसा नहीं कर पा रहे तो तुम अपनी जिम्मेदारी ठीक से नहीं निभा रहे हो।
आसुमा सेंसे ने मुझे बहुत एडवाइस दी है, मुझे कुछ सोचना ही होगा। उसके इन सारे एक्शंस के पीछे कोई ना कोई मीनिंग होना चाहिए। उसका हर एक मूव उसके अगले मूव से कैसे रिलेट करता है। इसने कहा सजा, श्राप, रिचुअल, तैयारियां।
शिकामारू ने अब तक शायद इसका एनालिसिस कर लिया होगा।
तुम कोई तरकीब बना पाए शिकामारू? लगता तो है। यकीन नहीं होता इसने वो कैसे कर लिया, जबकि ये साथ साथ अपना जुत्सु भी इस्तेमाल कर रहा था।
चलो ठीक है, सब लोग तैयार हो जाओ।
वो शैडो जुत्सु अपने टारगेट को अपने हिसाब से चलने पर मजबूर कर देता है।
अरे नहीं, ये मेरे जुत्सु को समझ गया है।
मैं इस बेवकूफ सिरफिरे को उस अजीब से डायग्राम के बाहर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ।
कहना क्या चाहते हो?
यूं समझ लो कि अगर उसके हथियार से तुम्हें बस एक खरोंच भी आ गई तो उसके जुत्सु से तुम पक्का खत्म हो जाओगे।
लेकिन उसने शुरू में जो चोट पहुंचाई थी उसका इससे क्या लेना देना है?
ब्लड, अगर अपने टारगेट को खुद से लिंक करना है
तो इसके लिए उसे अपने टारगेट का ब्लड अपनी बॉडी में लेना बहुत जरूरी होता है।
तो ये बात है।
ये लड़का बहुत चालाक है।
तेरी इतनी हिम्मत!
में मेरी गलती नहीं है, तुम कुछ ज्यादा ही बड़बड़ाते हो।
ये तो एक जीनियस है।
बहुत हुई तेरी बकवास। अब मैं पहले तेरे टुकड़े करूंगा, उसके बाद इसे मारूंगा। सुना तूने?
वो मौका ही नहीं आएगा। बाहर आ गया।
ठीक है, देखते हैं इससे बात बनेगी या नहीं।
यस।
ये मजाल मुझे रोका।
मैं अपनी लिमिट पर हूँ, इसे और पकड़ कर नहीं रख सकता।
तुमने बहुत अच्छा किया।
काकुजू, मेरी मदद करो। तुमने सुना नहीं, जाओ मुझे।
मैंने तुमसे कहा था संभल कर रहो, कहा था ना।
episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं हिडान के जो गले में चीज रहती है और बेल्ट रहता है वो गिर रहा होता है, क्योंकि आसुमा सेंसे ने हिडान की मुंडी उड़ा दी होते हैं। शिकामारू ये देख कर बोलते हैं, हाश, आसुमा सेंसे ने ये कर ही दिए। और वो दुकान देख कर समझ जाते हैं कि आसुमा सेंसे ये कर दिए। और जो हिडान का धड़ रहता है बिना मुंडी का वो गिर जाता है और वो बोलते हैं हमने ये कर दिया, इसका मतलब बस अब एक अकात्सुकी बचा है। और वो गार्ड सोच रहे होते हैं कि शिकामारू में ऐसी कुछ तो बात है जो आसुमा सेंसे उसकी इतनी इज्जत करते हैं, क्योंकि वो हमेशा कभी मुसीबत के समय अपना दिमाग चला लेता है। और यहाँ पर शिकामारू बहुत ही ज़्यादा थक जाता है। यहाँ पर काकाजू बोलते हैं, मैंने तुम्हें कहा ही था हिडान कि तुम उसको हल्के में मत समझो, पर तुमने हल्के में लिया। और उतने में ही हिडान बोलते हैं, हे काकाजू, मैंने तुम्हें कहा था मुझे बचाओ, पर तुमने मुझे नहीं बचाया। मैंने तुम्हें कहा ही था ना कि बचाओ। और हिडान की जो मुंडी पड़ी रहती है, जो दर्द से अलग रहती है, वो बात कर रही होती है। और इसको देखकर शिकामारू चौंक जाता है। आसुमा सेंसे को भी कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि आखिर ये क्या हो रहा है। और तभी ये दोनों गार्ड बोलते हैं कि आखिर ये क्या हो रहा है, आखिर ये क्या हो रहा है। और तभी यहाँ पर जो मुंडी रहती है और यहाँ पर हिडान काकाजू को बोलता है कि हे काकाजू, मेरी प्लीज़ मदद कर दो, मेरी जो बॉडी है उसको मेरी मुंडी के पास लेके आ जाओ। और वो बोलता है कि हे हे मेरी बॉडी को प्लीज़ मेरे सर के पास लेके आओ। और तभी यहाँ पर काकाजू हिडान की मुंडी अचानक से फट से वहाँ पर जाता है और हिडान की मुंडी उठाता है। हिडान बोलता है, मैंने अपनी मुंडी, तुमने मेरी मुंडी उठा दी है। और यहाँ पर ये देखकर आसुमा सेंसे चौंक जाते हैं। हिडान बोलते हैं, हे मैंने तुम्हें मेरी मुंडी नहीं उठाने बोला था, मैंने तुम्हें कहा था कि मेरी जो बॉडी है उसको मुंडी के पास लेके आओ, ना कि मेरी मुंडी को बॉडी के पास लेके जाओ।
मुझे बहुत दर्द हो रहा है, ज़रा आराम से तो उठाओ काकाजू। और यहाँ पर जो आसुमा सेंसे रहते हैं वो ये देखकर बहुत ही ज़्यादा चौंक जाते हैं कि हिदान आखिर ये सब कैसी बात कर रहा है। और हिदान बोलता है अब तुम देख के जाओ, मेरी पूरी बॉडी जुड़ जाएगी, उसके बाद मैं तुम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम सभी को मार दूंगा। और यहाँ पर वो वार्निंग दे रहा होता है। तभी यहाँ पर जो दोनों बॉडीगार्ड रहते हैं वो शिकामारू को बोलते हैं कि अभी हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि जो काकाजू है वो अभी जिंदा है। तो यहाँ पर शिकामारू बोलते हैं कि हे, हमें हिडान की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो हिडान है उसकी मुंडी कट चुकी है और ऐसा तो नहीं कि उसकी मुंडी ज्वाइन हो जाएगी, तो हमें अभी सिर्फ काकाजू के ऊपर ध्यान रखना है और हमें उसके बारे में पता नहीं। और शिकामारू यही सोच रहा होता है कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ है और उसने मेरे ऊपर अचानक से हमला कर दिया था और वो बहुत ज़्यादा तेज़ है और चालाक है और उन लोगों को उसके बारे में भी नहीं पता कि उसकी स्पेशल अटैक और उसकी खूबी क्या है। और तभी यहाँ पर वो गार्ड बोलता है कि हमें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। और तभी यहाँ पर आसुमा सेंसे बैठे होते हैं और अचानक से यहाँ पर जो काकाजू रहता है वो आसुमा सेंसे के पास आता है और उनके पेट पर लात दे देता है और वो जैसी लात दे देता है आसुमा सेंसे को बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है और आसुमा सेंसे पेट के बल गिर जाते हैं। और अचानक से ही यहाँ पर जो हमारा काकाजू रहता है वो उड़ता है और जो हमारे आसुमा सेंसे के पेट रहती है उस पर जब मार देते हैं, जिसकी वजह से आसुमा सेंसे के मुंह से खून निकलता है और दर्द निकल रहा होता है। कभी यहाँ पर जो शिकामारू रहता है वो देखकर चिल्लाता है और यहाँ पर जो काकाजू रहता है वो ईडान की मुंडी को उसके धड़ के ऊपर रखता है और उसके हाथ से कुछ सिलाई जैसे उसके हाथ से एक थ्रेड निकल रहा होता है, जिसकी मदद से काकाजू हिडान की जो मुंडी रहती है उसको सील रहा होता है। यहाँ पर वो दोनों गार्ड बोलते हैं हमें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ कदम तो उठाने ही होंगे, वरना ये बहुत ज़्यादा बुरा होगा। और तभी हिडान बोलता है मेरी मुंडी बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है और वो बोलता है कि अब मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा और उसकी मुंडी ज्वाइन हो जाती है। शिकामारू ये देखकर बहुत ही ज़्यादा चौंक जाता है और वो बोलता है ये अकात्सुकी ताकतवर तो है ही, इनके साथ इसके पास स्किल्स भी है। और यहाँ पर जो काकाजू रहते हैं वो बोलते हैं कि हे तुम उस आसुमा को सम, संभालो, अब हमें उसकी कोई ज़रूरत नहीं, उसके सर पे पैंतीस मिलियन थे पर मुझे वो पैंतीस मिलियन नहीं चाहिए, आप बस तुम उसे जाके मार दो। हिडान बोलता है ये तो मैं बड़े आसान से एकदम आसानी से और एकदम आराम से कर दूंगा। और वो आसुमा सेंसी की तरफ बढ़ता है और यहाँ पर जो काकाजू रहते हैं वो ली विलेज के बाकी शिनोबी से लड़ने के लिए बढ़ते हैं। और तभी यहाँ पर जो दोनों गार्ड रहते हैं वो अपने स्क्रोन को निकालते हैं और उसके अंदर से एक वेपन समान करते हैं और वो वेपन को उठाकर काकाजू
की तरफ बढ़ते हैं मारने के लिए। और जो दूसरा शिनोबी रहता है वो अपने वाटर सेम जुत्सु की मदद से पानी को निकालता है और वो पानी की मदद से उसको स्लिपरी बना देते हैं उस वाटर को। और तभी यहाँ पर वो जो दूसरा रहता है वो अपने वेपन की मदद से काकाजू के ऊपर हमला करने वाला रहता है और वो वेपन काकाजू पे फेंक भी देते हैं। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा धुआं हो जाता है और वो देख कर बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं क्योंकि वो जो
वेपन देते हैं वो बाजू में पड़ा रहते हैं, पर वो जो अका जो गार्ड रहता है उसने काकाजू पर ही मारा था और वो बनते है इसका मतलब काकाजू बच गया। और फिर वो अपने वेपन को कंट्रोल करता है और यहाँ पर जो काकाजू रहता है वो अपने नीचे देखता है, वो नीचे देखता है जो पानी रहता है वो काकाजू के पैर के मतलब जो पैर रहता है वो चिपक जाता है पैर से। और तभी यहाँ पर दूसरा शिनोबी भागते हुए जाता है और काकाजू को मारने वाला रहता है, पर काकाजू अपने हाथ को अलग अलग कर देता है और उन दोनों को गला पकड़ लेता है। वो ईरान को बोलते हैं जल्दी करो और हमें में जल्द ही यहाँ पर ख़त्म करके जाना होगा। और यहाँ पर वो आसुमा सेंसे के पास आ जाता है और ईरान आसुमा सेंसे को देख रहा होता है और वो बोलते हैं कि तुम्हारा अब ये आखिरी समय है और अपने आप को अलविदा कह दो। और वो अपनी जो साइड रहती है यानी जो उसका स्टिक रहती है उसको उठाकर आसुमा सेंसे के आर पार करने वाला रहता है, पर आसुमा सेंसे उसको अपनी कुनाई की मदद से बचने वाले रहते हैं। और तभी हिरान अपने वेपन से आसुमा सेंसे को मारने वाला रहते हैं, पर आसुमा सेंसे झुक जाते हैं और वो जैसे ही झुक के वो वेपन हिरान को ही आकर लग जाता है। और यहाँ पर जो आसुमा सेंसे रहते हैं वो अचानक से गिर जाते हैं और वो बोलते हैं कि ये तुमने कैसे कर दिया। हिरान बोलता है कि तुम हमेशा की तरह मेरे जाल में फंस गए, जरा मेरे पैर के नीचे तो देखो। और यहाँ पर वो नीचे देखते हैं तो यहाँ पर जो हिरान रहता है वो अपने नीचे डायग्राम बना देते हैं अपने खून से और हिरान हंस रहा होता है <laughs> तुम बेवकूफ़ हो, तुम तो हमेशा फंस गए और तुम अभी भी फंस गए, मैंने फट से डायग्राम बना दिया और तुमने ये देखा भी नहीं। और वो बोलते हैं कि अब तुम्हारा ये आखिरी समय है। और वो जो वेपन देते हैं वो हिरान पे घुसता है, पर वो जो आसुमा सेंसी रहते हैं उसको दर्द दे रहा होता है और यहाँ पर वो दोनों छुड़ा नहीं पा रहे होते हैं। आसुमा सेंसी बहुत ही ज़्यादा दर्द में रहते हैं। शिकामारू आसुमा सेंसी की तरफ बढ़ता है और वो बोलते हैं आसुमा सेंसी मैं आ रहा हूँ, आसुमा सेंसी आपको बच्चा की रूह आसुमा सेंसी। और वो आसुमा की सेंसी की तरफ बहुत तेज़ी से भाग रहा होता है। वो बोलता है आसुमा सेंसी हिम्मत रखो, मैं आ रहा हूँ आसुमा सेंसी। और शिका यहाँ पर जो आसुमा सेंसी रहते हैं वो यार पर बहुत ज़्यादा दर्द में रहते हैं। और तभी शिकामारू को याद रहता है कि जो आसुमा सेंसी रहते हैं वो बोलते हैं कि हमें किसी की जान नहीं गंवानी है, है ना। और तभी यहाँ पर शिकामारू आसुमा सेंसे मैं आ रहा हूँ आसुमा सेंसे। और यहाँ पर वो जो दोनों गार्ड रहते हैं उनको दर्द दे रहा होता है और उनका गला बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है। हिडान हंस रहा होता है <laughs> और यहाँ पर जो शिकामारू रहता है वो आगे बढ़ रहा होता है। हिडान बोलते हैं अब बस और, और उसके बाद वो स्टिक को अपने बदन के यानी जो दिल रहता है उसके आर पार कर देता है और आसुमा सेंसी के आंग में से बहुत ज़्यादा खून निकल रहा होता है। और तभी यहाँ पर कुरानाई सेंसी का जो फूल रहता है वो फूल बिखर कर टूट कर गिर जाता है और कुरानाई सेंसे ये देखकर समझ जाती है कि कुछ तो बुरा हुआ है और वो आसुमा सेंसे के बारे में ही सोच रही होती है। यहाँ पर शिकामारू आसुमा सेंसे की तरफ बढ़ता है और वो बोलता है आसुमा सेंसे, और आसुमा सेंसे यहाँ पर ज़मीन पर गिर जाती है।
आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। नेक्स्ट episode के लिए कमेंट करना मत भूलना।